नमस्कार दोस्तों, तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक ऐसा टॉपिक जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है डेयरी फार्मिंग के लिए। जी हाँ, Milk कंटेन। Milk कंटेन यानी कि दूध में कौन-कौन सी चीज़ें हैं। दोस्तों ये हमारे लिए जानना इसीलिए आवश्यक है क्योंकि जो चीज़ें दूध में है वो हमें पशु को पूर्ति मात्रा में देनी होगी, तभी जाके जो है वो पशु दूध जो है वो पूरी कैपेसिटी में प्रोड्यूस कर पाएगा। और ऐसा क्यों होता है? देख दोस्तों देख लीजिए, जो भी हम पशु को खिलाते हैं ना, वो पहले तो वो अपने बॉडी के लिए मेंटेन करने के लिए जो है वो उसका यूज़ करता है। बाद में जो बचता है वो जो अगर पशु प्रेग्नेंट है तो उसके काफ के लिए यूज़ करता है, और अगर फिर भी कुछ जो है बच गया तो भी तो जाके वो Milk जो है वो प्रोड्यूस करता है। तो Milk में वो जो जो कुछ भी चीज़ें हैं वो उसको हमको पूर्ति मात्रा में ज़रूर देनी होगी, तभी जाके जो है वो पशु Milk जो है अपनी पूरी कैपेसिटी पर प्रोड्यूस कर पाएगा। तो आइए देखते हैं छह चीज़ें, जो छह मेन थिंग्स है दूध में, वो क्या है, कौन-कौन सी है और वो हमें पशु को किस तरीके से जो है वो देनी है। तो पहला तो है पानी यानी कि water. सबसे ज़्यादा पानी ही होता है, बाकी जो है वो उसमें सॉलिड्स होता है जिसको टोटल सॉलिड्स या टीएस भी बोलते हैं। तो पानी जो है 80 से 88% तक तो जो है वो पशु के दूध में पानी ही होता है। इसीलिए हमें बा 24 घंटे पशु को स्वच्छ पानी मिलता रहे वैसी जो है वो सुविधा करनी चाहिए। अगर पानी कम मिला तो Milk प्रोडक्शन ऑटोमेटिकली कम हो जाएगा। अब दूसरी चीज़ है fat. Fat तो आप हम सब जानते हैं 3 से 10% fat जो है वो पशु के दूध में देखने को मिलता है। अगर गाय हो भैंस हो उसके दूध के हिसाब से fat ज़्यादा कम होता रहता है। तो टीएस यानी टोटल सॉलिड जो हमने देखा था उसमें से अगर fat को निकाल देंगे तो बचेगा वो बचेगा सॉलिड नॉन fat, यानी कि ऐसा सॉलिड जिसमें fat नहीं है, यानी कि एस एन एफ। तो दोस्तों fat मिलता है ऑयल या तेल जिसे हम बोलते हैं, उसमें से जो है वो मिल जाता है fat. दूसरा वेजिटेबल घी जो है मार्केट में मिलता है, उस को पशु को खिलाने से उसको fat मिल जाएगा। एनिमल fat पाउडर भी आजकल मार्केट में मिलते हैं। और खली जो है यानी कि कॉटन सीड है या फिर उसकी खली है या फिर आप मूंगफली मान लीजिए उसकी खली मान लीजिए, तो वो भी देने से जो है, सोयाबीन है, सरसों है, इन सब की खली भी देने से जो है वो पशु को fat पूर्ति मात्रा में मिल जाता है। और fat बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसी पे हमारा Milk का प्राइस तय होगा। अब तीसरी चीज़ है protein. Protein जैसे हम सब जानते हैं दूध में protein जो है वो होता है, वो 3 से 3.5% तक होता है और वो उसको मिलता है लिग्यूम फूडर से। अब ये लिग्यूम फूडर क्या है? तो दोस्तों जो हरा चारा है उसके दो प्रकार वैसे तो होते हैं मेनली, उसमें से एक है लिग्यूम फूडर। आप अभी मान लीजिए कि लिग्यूम फूडर यानी कि रचका जो है, बरसीम है, काउपी यानी कि चोली है, गुआर है, वो सब लिग्यूम फॉडर में आते हैं। ठीक है दोस्तों, तो वो देने से इसके बारे में अब एक डिटेल वीडियो बनाएंगे। दूसरा है खली। खली में भी protein होता है तो ये देने से भी मिलता है।
अब चौथी चीज़ जो पशु के दूध में होती है वो है शुगर, यानी कि कार्बोहाइड्रेट्स जिसे हम बोलते हैं, वो पाँच प्रतिशत जो है वो दूध में देखने को मिलता है, यानी कि सौ ग्राम पे पाँच ग्राम शुगर होगी। और शुगर तो है गुड़, गुड़ उसका बेस्ट सोर्स है, या फिर गन्ना आप दे सकते हैं, डायरेक्ट पशु को खिला सकते हैं शुगर कैन। पर आजकल दूसरा एक सोर्स आ गया है मोलासिस, तो ये भी आजकल चलन में देखने को मिल रहा है। तो मोलासिस भी दे के आप पशु का दूध जो है वो बढ़ा सकते हैं। तो आप जो भी फीड बनाए हर रोज़ थोड़ा बहुत दूध, गुड़ या मोलासिस उसको पशु को देना आवश्यक है। अब पांचवी चीज़ है विटामिन्स। विटामिन्स जो है वो जैसे हमें हरी सब्जियां खाने से मिलते हैं, वैसे ही पशु को हरा चारा देने से मिलते हैं। दोस्तों सूखे चारे में ना ही ज़्यादा protein होता है, ना ही ज़्यादा विटामिन्स होता है, सिर्फ कार्बोहाइड्रेट्स की मात्रा होती है वो पशु को मिल जाती है। तो हरा चारा दे और वो भी फ्लावरिंग स्टेज में कट करके दे, ताकि उसमें सबसे ज़्यादा विटामिन्स और protein जब वो फ्लावरिंग स्टेज में यानी कि फूल जब आते हैं ना चारे पे, तभी होते हैं। तो ये ज़रूर आप ध्यान में रखें। छठी चीज़ minerals. इसीलिए हम मिनरल मिक्सचर जो है वो पशु को देते हैं, पर मिनरल मिक्सचर आजकल महंगे होते जा रहे हैं, तो पशु को देना जो है वो थोड़ा सा महंगा हो गया है। तो दूसरा उसका देसी तरीका है रॉक सॉल्ट। जी हाँ, रॉक सॉल्ट जो आता है वो आजकल हम इंसान में भी ये यूज़ होने लगा है। और पशु के आप मान या खुरली में उसको रख दें, पशु को जब जी चाहेगा उसको चाट के minerals जो है उसमें से उसको प्राप्त हो जाएंगे। ठीक है दोस्तों, और कैल्शियम की अगर बात हम करें तो कैल्शियम के बारे में मैंने एक डिटेल वीडियो बनाई थी कैसे आप कैल्शियम, सस्ता कैल्शियम घर पे बना सकते हैं। तो वीडियो आप मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप वहां जाके देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो कैल्शियम दे और मिनरल मिक्सचर थोड़ा बहुत दे और रॉक सॉल्ट रख दे उसकी खुरली में, तो इससे उसको मिनरल मिलते जाएंगे। तो अगर ये छह चीज़ें अगर हम पशु को देते रहेंगे ना पूर्ति मात्रा में, जितनी उसको आवश्यकता है उतनी मात्रा में ये छह चीज़ें, water, fat, protein, sugar, vitamins और minerals, तो पशु जो है ना वो पूरा दूध, उसकी जितनी कैपेसिटी है दूध देने की या उसको दूध निकालने की, वो पूरा दूध देगा। और पशु जो है उसकी हेल्थ भी जो है वो एकदम स्वस्थ रहेगा, पशु खुश रहेगा पशु। और अगर पशु खुश रहेगा, दूध ज़्यादा देगा, तो ऑटोमेटिकली हम भी है दोस्तों खुशी रहेंगे। तो ये छह चीज़ें आप देख लीजिए, किन किन में से सोर्सेस मैंने एक एग्जांपल्स दे के बता दिए हैं और हर एक के बारे में डिटेल वीडियो आगे हम इस चैनल पे बनाएंगे। पर अभी अगर आप नए हैं इस चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन दबा के नोटिफिकेशन जो है वो ऑल कर दे, ताकि ऐसी ही जो इंफॉर्मेटिव वीडियोस है डेयरी फार्मिंग के रिलेटेड वो आपको मिलती रहे और आप एक सफल डेयरी फार्मर जो है वो बन सके और इस बिज़नेस से जो है वो प्रॉफिट कमा सके। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसको लाइक कीजिए और अगर इसमें कुछ गलतियां दिखी हो तो कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं कि, कि आपकी कमेंट ही हमारे लिए सजेशन का काम करती है। तो थैंक यू फॉर।